hello doston welcome my YouTube channel. तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं ये Videocon का डबल डोर फ्रिज है। दोस्तों इसको डबल डोर फ्रिज इसलिए कहा जाता है जैसे कि इसमें फ्रीजर बॉक्स है वो अलग होता है और जो नीचे वाला पोर्शन है वो इसमें अलग होता है। तो दोस्तों जो नए टेक्नीशियन होते हैं, जो नए मैकेनिक होते हैं, वो सबसे ज़्यादा गलती क्या करते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं जो इसको वो है वो थर्मोस्टेट समझ लेते हैं, यानी कि वो सोचते हैं कि ये जो थर्मोस्टेट ही होता है, डबल डोर में दो दो थर्मोस्टेट होते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं जो नीचे वाले पोर्शन में तो थर्मोस्टेट होता ही होता है, इसका तो जो काम मैं अभी आपको बताऊंगा इसका क्या काम होता है, जो ऊपर वाले पोर्शन में है उसका क्या काम होता है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं ये तो थर्मोस्टेट होता होता है, पर जो ऊपर वाले पोर्शन है इसको भी वो थर्मोस्टेट समझ लेते हैं, पर दोस्तों ये थर्मोस्टेट नहीं होता है, जो इसका काम है वो बिल्कुल ही अलग होता है। आज इस वीडियो में आपको यही बताऊँगा कि बने रहना वीडियो के लास्ट तक। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम बात करते हैं जो नीचे वाले पोर्शन में ये थर्मोस्टेट क्यों दिया होता है। तो दोस्तों जो नीचे वाले पोर्शन है इसकी जो कूलिंग है वो कूलिंग को मेंटेन करता है। आप इसको अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं, जितना आपको कूलिंग चाहिए आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। कूलिंग तो इसकी ऊपर से ही आएगी, ऊपर वाले पोर्शन से ही आएगी, पर जो नीचे वाले पोर्शन है इसमें जो कूलिंग अपने हिसाब से रखता है, अगर ज़्यादा कूलिंग हो जाएगी तो इसको वह ऑटो कट कर देगा, और जैसे कि जो अपने हिसाब से कूलिंग को कंट्रोल करता है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं जी ऊपर वाला पोर्शन है जो इसका क्या काम होता है, इसका जो काम होता है जैसे कि आपको पता ही होगा कि डबल डोर फ्रिज में है जो का फैन के ज़रिए है वो ही सभी की तरफ है वो कूलिंग है जो कूलिंग जाती है, जैसे कि ऊपर वाले पोर्शन में भी और नीचे वाले पोर्शन में भी जो फ़ैन के ज़रिए ही कूलिंग इसमें जो जाती है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं, आप देख रहे हैं इसमें जो है कुछ नंबर दिए हुए हैं और आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं ये क्या लिखा है, कूल एयर कंट्रोल, यानी कि जो कूल होती है, जो ठंडी जो हवा होती है उसको जो कंट्रोल करता है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें कुछ है वो नंबर दिए दिए हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं इसको आप नॉर्मल रखेंगे, जैसे कि ये तो तीन पे आप रख सकते हैं, यानी कि जो ऊपर वाला पोर्शन और नीचे वाले पोर्शन में जो बराबर कूलिंग चाहते हैं तो आप तीन पे रख सकते हैं। जैसे फ्रीजर मैक्स, जैसे कि आप फ्रीजर बॉक्स में मैक्स कूलिंग रखना चाहते हैं तो उसको पाँच पे आप रख सकते हैं। जो नीचे वाले पोर्शन में बिल्कुल कम कूलिंग जाएगी, ऊपर वाले में फुल कूलिंग रहेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं रेफ्रिजरेटर मैक्स, तो दोस्तों इसका क्या मतलब है, जो नीचे वाला पोर्शन है इसमें जो है कूलिंग है वो कूलिंग जो है फुल कूलिंग जाएगी, जो ऊपर वाले पोर्शन में है वो तो कूलिंग रहेगी रहेगी। तो दोस्तों आप इसका क्या काम होता है, इसका काम ये होता है जो कूलिंग है जो कूलिंग को कंट्रोल करता है, कूलिंग आप इसको कम और ज़्यादा कर सकते हैं। इसका जो है थर्मोस्टेट का काम बिल्कुल भी नहीं हो सक बिल्कुल भी नहीं होता है।